यदि आप क्लाश 12 के विद्यारती हैं और आपके इंग्लिस पेपर का प्रिप्रेशन अभी तक जीरो ही है अर्थात कुछ भी तयारी नहीं हो पाया है और इंग्लिस पेपर में अच्छे मांक्स भी गेट करना चाहते हैं ताकि आप अच्छे से अच्छे परसेंटेज ला सक मैं आपको बहुत इजी तरीके से बताऊंगा कि जीरो प्रिप्रेशन से भी आप इंग्लिस पेपर में एच्छे मांक्स गेट कर सकते हैं तो हैलो आश्टूडेंस मैं विकास वामें एफसे का नौलीज विम यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में पुने श्वागत इसके नाम है तो क्या करते हैं यान डबल लियाम ऐसे लिखते हैं उनको अगर इतना भी अगर नौलेज है तो भी वाइंग्लिस पेपर में आसानी से इस वीडियो को वाच करने के बाद अच्छे मांक्स गेट कर सकते हैं तो चलिए वीडियो इस टूडेंस के लिए अगर करने आप थोड़ा सा तेज स्टूडेंट या फिर मीडल के हैं तो मेरे चैनल को वीजिट करके आप वीडियो वाज कीजिए आपका अच्छा प्रिप्रेशन हो जाएगा और अच्छे माक्स गड़ करेंगे इस पेसलिए वीडियो उन्हें स्टूडेंस के लिए जो जीरो हैं मैसेश टाइप करना इंगलिस में तो आता जैसे कि लिखा है मैं लिखा है तो आप तो ऐसे आराम से ही टाइप कर लोगे मैं ठीक है इस तरह से अगर आपको लिखने आता है तो भी आप अच्छे माक्स गेट कर सकते हो तो इस वीडियों को शुरू से लास तक जिरुवाज कीजेगा तो question number 13 आता है उसमें आपको unseen passage देखने को मिलता है यानि एक passage दे दिया जाएगा उपर गदाम्स और उसके बाद आपको बिल्कुल भी नहीं पता है तो आप कीजे का क्या की जो question में जो रहेगा प्रस्न यानि जो प्रस्न में रहेगा जो भी अच्छा लिखे रहेंगे अगर आपके इस unseen passage वाले गदान से कहीं पर मैच किया तो अब पूरा line लिख दीजिए एंसर के रूप में एंसर के तो पूरा पैसेज उतार दीजिए पूरा पैसेज उतार दीजिए हेडिंग अच्छी तरह से डाल लिजिए एंसर के रूप में ठीक है अच्छी तरह से हेडिंग डालकर अगर बिल्कुल भी नहीं समय तो पूरा पैसेज उतार दो इसकी तरह अगर दूसरा question है इसमें भी जो question अगर इसमें कुछ अच्छा उस पैसे से match किया तो उसको पूरा लिख दो, अगर इसमें भी आपको बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो पूरा पैसे उतार दो, answer अच्छी तरह है पूरा पैसे उतार दो, कोई प्राब्लम नहीं आपको छोड़ने से, या फिर आपका answer अ लिख दो, ठीक है, और एक question ज़रूर आएगा रिखांतित भाग को explain कीजिए, उसमें चाहे तो तिर्चा लिख देगा पेपर में कुछ words या फिर उसमें underline कर देगा, तो ऐसे अगर underline किये हुए अच्छरों का कहेगा, सब्द सम्हों को इसपष्ट कीजिए, तो आप आप क्या कीजिए, तो आप क्या कीजिए, जिस टॉपिक पर ऐसे लिखना हो, उसको पहले आप हिंदी में समझ ले, हिंदी में समझने के बाद, पहले heading तयार करें, heading तयार करें, heading पांच ठो, आप तयार करें, कम से कम पांच heading, पहला तो introduction या लिखना ही है, पहला heading जरूर लिख देना, introduction ठीक है, या पहला heading introduction या रट लो, या पहला heading डालना, और इसके पात्तमा वेडिंग बींग से और भी प्राइद हम आपको बिल्कुल भी नहीं आता है। तो आप करेंगे क्या पूँटि को समय फक्रि करिया है जो हिंदी पा इबलोसोती है शुछ ह्यूसरी के समय करके को 그 मोणा में देवा थेग वीडह कोurg है जो आप सोचेंगे उसी हिंदी को मैसेज की तरह इंग्लिस में टाइप कर देना है अगर आपको नहीं आ रहा है बिलकुल भी आप इदर उदर मत कीजिए ऐसे ही करिए पूरा अच्छी तरह सेंसर के रूप में इसमें भी नंबर आपको मिलेगा यह अचीज आप ध्याँ इसमें आपको एक पैसे दिया जाता है कि स्टोरी दिया जाता है जो की जो की इंग्लिस में होता है तो इसमें तीन पार्ट होते हैं मेंसा ही पार्ट वन करना होगा ठीक है ना पार्ट वन करना याद रखना पार्ट वन नहीं तो सब गरबर हो जाएगा पार्ट वन ही आप तो Hindi से English में translate करने आपको आएगा नहीं जाइड़ सी वात नहीं आएगा तो अच्छी तरह से heading डालने न अच्छी तरह से heading याना अंसर की रूप में लिख लेना उसके बाद जो आपका वह हुआ हिंदी में रहेगा पैसेज उसी को सेम इंगलीस बना कर लिख देना, सेम जैसे मैसेज टाइप नहीं करते हो, उसी तरह आपको इंगलीस बना कर उसको लिख देना है, ठीक है, उसको इंगलीस बना कर लिख देना, जैसे कि मैं पढ़ता हूँ, तो आप क्या करेंगे, मैं पढ़ता हूँ, इस तर यह आप करेंगे, इसके बाद question number जो आपका 3 आता है, तो question number 10 जो आएगा वा grammar portion आता है, ठीक है, इसमें एक सही गलत आपको जो अच्छा लगे कर दो, ठीक है, करो जरूर, question number 10 में जो भी आपको कुछ है वा करो गलत सही करो, इसके बाद question number जो यह वाला जो बेगर पढ़े नहीं हो पाएगा, फिर भी आप गलत सही उसमें करो, इसके बाद question number 9 आएगा, उसमें direct narration, यानि की direct narration से इन direct narration में चेंज करने के लिए आपको आएगा, एक ठोकेवल साल्व करना होगा उसमें से, तो आप पहले क्या कीजएगा, या कामा और inverted कामा या पहले या पहले हटा देना, और कामा को भी हटा देना, और बीच में अगर चाहो तो देख लेना, direct narration लगाना हो तो लगा देना, छोड़ना नहीं है, ठीक है ना, कामा, inverted, कामा यह दोनों पहले हटा देना, इसके बाद जो आपका synthesis का आएगा उसी तरह दोनों वाक्षियों को जोड़ देना, दोनों वाक्षियों को जोड़ देना, एक ही मिला देना, और जो आपका synthesis, sorry, syntax का question आएगा उसमें कहीं आपको चार में से दो करना होगा, सही गलत उसमें तो वा पूरा दोनों दो वाक्षियों से syntax में से देख लेना, कुछ mistake कुछ mistake को अगर समझ में आए तो करना नहीं तो उसको भी उतार देना, थोड़ा बहुत गलती होता है, कभी-कभी ज्यामनार बना देते हैं, ठीक है, और उसके बाद transformation में क्या है, कि जैसा पूछा जाता है question, ठीक है, figure-up speech से पूछा जाता है, लेकिन figure-up speech तो आप रट लो, figure-up speech में आप शुरू के जो आपके simili हैं, इसका definition याद करो, परिभासा याद करो, example के साथ, एक example के साथ, एक example याद कर लो, बहुत ही simple तरीके से, मैंने इस पर वीडियो बनाया हुआ फिगर आप speech का definition example के साथ, इसको रट लो, ठीक है, इसको तो इस पर आपको पूरे marks जानी कि चान नमबर आपको लेना ही लेना है, ठीक है न, पूरे number इस पर लेना, इसको रट लो अच्छी तरसे, इसके बाद जो आपका आता है 7-वा question, ठीक है, मैं जले लिए बता रहा ह या आपका आता है central idea लिखने को, ठीक है, central idea लिखने को आता है, अब central idea लिखने को आता है, तो जाहिर सी बात है central idea आप लिखे, आप देखो central idea लिखने के लिए आता है, तीन central idea लिखना है, और 10 lesson पूरे है पोयम में, तो आप starting के 4 lesson का central idea रट लो, उतने में से काम हो जाएग 4 lesson का central idea रट लो मैंने आपको पहले बताया था कि इसको अच्छी तरह से पले learn कर लो Central idea अच्छी तरह से रट लो छाद नमबर इसमें fix हो जाएगा और central idea जैसे ही learn कर लेते हैं आपका जो question number 6 है जो आपको एक change का reference context के साथ explanation करना होता है इंग्लिस पोईट्री से जो इस्टेंजा देया जागा दो में से 1 का जो question number 5 आता है यह आपका आता है short story से इसमें आपको answer लिखना होता है short story से आता है तो अगर कहानी आप सुने हुए हैं ठीक है कहानी अगर आप सुने हुए हैं आपको English में नहीं लिखने आ रहा है जैसे हिंदी में सोच कर उसको English की तरह जो message होता नहीं है उसको type कर दो उसी तरह से लिख दो जैसे message लिखते हैं English में हिंदी का उसी तरह लिख दो यह आपका इसमें से question number 5 में भी कुछ काम हो जाएगा और उसके बाद question number 4 आता है यह आपका आता है merchant of Venice से merchant of Venice से आता है इसमें भी question answer होता है उसी type कर दो अगर कहानी याद है तो नहीं आ रहा है कोई बात ही चोड़ना नहीं गलत से उसमें कर देना है और कभी भी paper में इस प्रष्न का उत्तर पेपर के पीछे से आगे से ऐसे कभी मतनी लिखना յहीं पूरा उतार दो प्रष्न लेकिन यह कभी भी आगे पिछे मतनी लिखना उससे पूरा कर जाएगा, इसका जो question number 3 आता है, feel in the blank, सही गलत भरने वाला आपका जो आता है, सही words feel up करना होता है, तो उसको देखकर आप तो कर सकते हो, गलत से उस पर आप यूज कर सकते हो, कोई भी feel up कर सकते हो, इसका जो question number 2 आता है, वो आपके English approach से question answer लिखने के लिए आता है, तो यह भी आप अगर story याद है, तो ठीक है, गलत सही उसको लिखो, जो हिंदी को English में convert करके उसी तरह लिखो, आपको sentence बनाने नहीं आता है, तो बस हिंदी वाला message को English में type कर दो, ठीक है, जैसे हिंदी में आप message को English में type करते हैं, उसी तरह लिख दो, इंगलिस बना कर, और question number पहला तो आपको 100% अच्छे इस तरीके से करना है, question number पहले में reference contest के ताथ आपको किसी एक passage का explanation करना होता है, reference contest और explanation से अच्छा heading डालो, और मैंने इस topic पर वीडियो बनाया है कि किस तरह से आप इसमी से अच्छे marks गेट कर सकते है, बैगेट तयारी के, बैगेट तयारी को मैंने बताया है, वो वीडियो भी जाक में चैनल को आप जरूर एक बार वाच कर लो, तो इस topic को, ठीक है, या मेरे चैनल को वीजिट करक है, तेरा questions को solve करनी के लिए, किस तरह से करेंगे, उसके लिए आप मेरे चैनल को वीजिट कीजिए, और हो सके तो चैनल को subscribe भी कर लेना, और वीडियो को dislike मत करना क्योंकि मैंने उन्हें students के लिए बनाया है, जिनका preparation zero level का है, यानि उनकी तयारी बिल्कुल भी नहीं हो तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, तब तक लिए thank you so much for watching this video.